सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, पूर्वे पूर्वे प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची।
जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ मकर राशि का जून का सरकारी नौकरी योग। अगर आपकी मकर राशि है, मकर लग्न है या आपके नाम से मकर राशि बनती है तो आज का वीडियो आपके लिए है। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। मकर राशि वाले बहुत समय से परेशान थे कि सरकारी नौकरी के योग नहीं बन पा रहे थे, बहुत प्रयास कर रहे थे, बहुत कोशिश कर रहे थे, सरकारी नौकरी के लिए एग्ज़ाम भी दे रहे थे, पर सफलता नहीं मिल पा रही है। क्या जून में ये योग बन रहे हैं? तो सबसे पहले हम जानेंगे आपकी गोचर स्थिति कि गोचर के अनुसार सरकारी नौकरी के जून में क्या योग बनते हैं। तो यहाँ आपके लग्नेश शनि है जो द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं, भाग्य के स्वामी बुध हैं जो चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं, कैरियर के स्वामी शुक्र हैं जो सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, लाभ के स्वामी मंगल हैं जो सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ सूर्य की स्थिति देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सरकारी नौकरी के लिए सूर्य का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। तो सूर्य यहाँ आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो गोचर के अनुसार सरकारी नौकरी का योग बन रहा है। थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा क्योंकि भाग्येश के साथ राहु बैठे हैं। राहु आपके कार्य में अड़चन डालेंगे, जो भी कार्य कर रहे हैं उसको सफलता मिलने में परेशानी आएंगी। बहुत कुछ करने का सोच रहे हैं पर बाधाओं के साथ वो कार्य आपके पूर्ण नहीं हो पा रहे हैं, तो उसके लिए आपको कुछ उपाय भी करने हैं। वीडियो के अंत में बताऊंगी क्या उपाय करेंगे। अब आपका गोचर स्थिति के अनुसार सरकारी नौकरी का योग बन रहा है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे क्या जन्म पत्रिका में भी सरकारी नौकरी का योग है। तो आप अपना जन्म पत्री खोलिए और जहां लग्न चार्ट बना होता है वहां पर देखिए। सरकारी नौकरी के लिए लग्नेश, भाग्येश यानी कि नाइन्थ हाउस का लॉर्ड, टेंथ हाउस का लॉर्ड और इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड स्ट्रांग होना चाहिए। अगर इनकी युति बनी हुई है तो बहुत उत्तम योग बन रहा है। इसके साथ ही साथ जन्म पत्री में सूर्य की स्थिति भी मजबूत होनी चाहिए। अगर सूर्य आपकी जन्म पत्री में मजबूत है तो सरकारी नौकरी आपको ज़रूर मिलेगी। अब अपनी जन्म पत्रिका में इन ग्रहों की स्थिति देखिए कि ये ग्रह आपके लग्न में बैठे हैं, पंचम भाव में बैठे हैं, नवम भाव में बैठे हैं, दशम भाव में बैठे हैं या एकादश भाव में बैठे हैं, तो आपका सरकारी नौकरी का योग ज़रूर बनेगा। आपको सरकारी नौकरी ज़रूर मिलेगी। पर कब मिलेगी? अभी तो आपने ये जाना कि ये योग बन रहा है, पर ये योग क्या जून में बन रहा है? तो अब आपने अपनी महादशा वाला पेज खोलना है।
वहाँ पर देखिए आप कि सूर्य की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा जून के महीने में कब आ रही है। इसके साथ ही आपके नाइन्थ और टेंथ हाउस की महादशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा आपको मिल रही है, तो वो समय है आपकी सरकारी नौकरी योग का। आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं या सरकार से संबंधित कोई एग्ज़ाम देने का सोच रहे हैं, तो वो समय आपके लिए बहुत ही उत्तम है। अब योग बन रहा है पर थोड़ा सा वीक बन रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप क्या उपाय करेंगे? क्योंकि यहाँ आपके भाग्य के स्वामी बुध राहु के साथ गोचर कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में भाग्य का सपोर्ट आपको कम मिलेगा। आपने जून के महीने में गणेश जी के आगे रोज़ देसी घी का दिया जलाना है, उन्हें ग्यारह गठरी दुर्वा की अर्पित करनी है, एक सौ आठ बार ओम गण गणपते नमः का जाप करना है और गणेश जी को लड्डू का भोग लगाना है। इसके साथ ही आपने अपनी थाली की पहली रोटी, आपके ब्रेकफास्ट, आपके लंच और आपके डिनर तीनों में पहली रोटी आपने गाय को खिलानी है। रोटी पर आप हल्दी, गुड़ और चने की दाल रख के रोज़ गाय को खिलाएंगे। इसके साथ ही आपने केसर का तिलक लगाना है अपने माथे पर, अपने गले पर और अपनी नाभि पर। ये तीनों उपाय को आपने नियम से करना है। जून का महीना सरकारी नौकरी का योग बना रहा है, बहुत ही उत्तम योग बन रहा है, पर हाँ, आपको मेहनत ज़रूर करनी होगी, तभी आपको सफलता मिलेगी। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।